nitish Kumar जी, आपने जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बना करके एहसान करने का काम नहीं किया। आप शर्मिंदगी से बचने के लिए, लज्जित होने से बचने के लिए अहंकार प्रदर्शित हो रहा है समाज के बीच में। तो nitish Kumar जी को जितना भी उनकी निंदा की जाए वह कम है। nitish Kumar जैसा बिहार में आज तक कोई निर्लज मुख्यमंत्री नहीं हुआ।
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं Media Darshan. भाजपा कार्यालय में आज भाजपा के वरिष्ठ नेता योगेंद्र पासवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए nitish Kumar पर हमलावर हुए। आपको बता दें कि विधानसभा सत्र के दौरान nitish Kumar ने कई ऐसे आपत्तिजनक टिप्पणी महिलाओं के लेकर की, की थी और तो और जीतन राम मांझी को लेकर के भी उन्होंने बहुत कुछ कह दिया था। आइए सुनते हैं इस पर योगेंद्र पासवान ने क्या कुछ कहा है।
जिस तरह से nitish Kumar जी ने न उम्र का ख्याल रखा और न संसदीय जीवन का ख्याल रखा। जीतन राम मांझी जी उम्र में भी बड़े हैं और संसदीय जीवन काल में भी वो बड़े हैं। 1980 में जीतन राम मांझी जी एमएलए बने थे और nitish Kumar जी 85 में बने थे, लेकिन इन्होंने मर्यादा का भी कोई ख्याल नहीं रखा। और nitish Kumar जी अहंकार से कहते हैं कि जीतन राम मांझी को हमने मुख्यमंत्री बनाने का काम किया। nitish Kumar जी, आपने जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बना करके एहसान करने का काम नहीं किया। आप शर्मिंदगी से बचने के लिए, लज्जित होने से बचने के लिए, क्योंकि आपको सिर्फ दो लोकसभा में सीट आया था 2014 में, तो प्रधानमंत्री जी के पास गुलदस्ता लेकर के एयरपोर्ट पर आपको जाना पड़ता, तो आपने शर्मिंदगी से बचने के लिए जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री बनाने का काम किया था, कोई एहसान नहीं किया था उन पर। यही नहीं, जिस तरह से nitish Kumar जी दलितों को अपमानित करते रहे हैं, उसी तरह से लालू यादव ने भी दलितों को अपमानित करने का काम किया है। आपके जेहन में होगा कि जब रमई राम को सोने का मुकुट मिलर हाई स्कूल के मैदान में दलितों के तरफ से दिया गया था, तो लालू यादव ने उनके सर पर से मुकुट उतवा-, उतरवाने का भी काम इन्हीं नकली समाजवादियों ने किया था। और मैं पूछना चाहता हूं, nitish Kumar जी के जो चाटुकार दलित मंत्री बैठे हुए हैं उनके साथ, तो वो भी उनके पास तो राजनीतिक जमीन बची नहीं है, जमीन बेच करके nitish Kumar के साथ हैं। तो ऐसे लोग भी सावधान हो जाएं। आगे आने वाला दिन में आप सबों का नकली समाजवादियों का चुन चुन करके बिहार की जनता और दलित समाज हिसाब करेगी। मित्रों, जिस तरह से nitish Kumar का अहंकार प्रदर्शित हो रहा है समाज के बीच में, तो nitish Kumar जी को जितना भी उनकी निंदा की जाए वह कम है। nitish Kumar जैसा बिहार में आज तक कोई निर्लज मुख्यमंत्री नहीं हुआ। इन्होंने निर्लजता को भी पार कर दिया है nitish Kumar ने। मित्रों, आज बिहार की जनता कराह रही है इनके शासन से। और आपको यह बता दें कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग भारत सरकार ने भी nitish Kumar ने जो जिस तरह से जीतन राम मांझी जी को अपमानित करने का काम किया है, इस पर संज्ञान लेने का काम किया है। विधानसभा के अध्यक्ष और बिहार के महामहिम राज्यपाल जी को इन पर कार्रवाई करने के लिए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने भी सिफारिश कर दी है। तो आज के अवसर पर जिस तरह से दलितों को, महादलित समाज को नीति।
तो आपने सुना योगेंद्र पासवान सीधे तौर पर ये कहते हुए जो नजर आ रहे हैं कि इतना निर्लज मुख्यमंत्री आज तक बिहार में कोई नहीं हुआ, क्योंकि अगर बात की जाए तो सदन की गरिमा को भी उन्होंने तार तार कर दिया और महिलाओं के लेकर के विवादित टिप्पणी तो की, साथ ही साथ एक दलित नेता जो 80 वर्ष के दलित नेता हैं जीतन राम मांझी, उन पर भी उन्होंने बहुत तू तड़ाक से बयानबाजी की है, जो कि काफ़ी शर्मनाक है और ये बतलाने के लिए पर्याप्त है कि बिहार के सबसे निर्लज मुख्यमंत्री में से एक nitish Kumar हैं। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें Media Darshan। धन्यवाद।